सो आज हम क्रोमोसोमल डिसऑर्डर का जो सेकंड सिंड्रोम है वो पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। सेक्स क्रोमोसोम्स के जो जेनेटिक डिसऑर्डर्स हैं उनका, ठीक है। सेकंड हम आज पढ़ेंगे klinefelter's syndrome, ठीक है। This syndrome क्लाइनी हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, second syndrome is Klinefelter syndrome, ठीक है। klinefelter's syndrome sex chromosome का डिसऑर्डर है, ठीक है। अच्छा, klinefelter's syndrome सबसे पहले डिस्कवर किया था एच एफ क्लाइनफेल्टर ने। किसने डिस्कवर किया था? It was discovered by H F Klinefelter in 1942, ठीक है। अच्छा, अब इसमें क्या है, होता क्या है, ठीक है। इसमें क्रोमोसोम नंबर जो है ना, ठीक है, इसमें two N chromosome number is forty seven, ठीक है। इसमें एक यूजुअल एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंस होता है, ठीक है, प्रेजेंट होता है। नॉर्मल ह्यूमन कैरियोटाइप क्या होता है, आ, हमारा ऑटोसोम्स प्लस एक्स वाई, ठीक है। But those person suffering from Klinefelter syndrome, उनका अगर क्रोमोसोम फार्मूला देखा जाए तो हम ऐसे लिख सकते हैं, that is forty four, sorry forty four हम उनका autosome plus X X Y, so they है एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम। उनमें क्या होता है, एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम होता है, ठीक है। यूजुअली ये होता क्यों है? यूजुअली क्या होता है, एबनॉर्मल एक्स जो होता है ना फीमेल, ठीक है, जिनमें दो एक्स क्रोमोसोम होगा, वो कभी कभी क्या हो जाता है, वो जब फ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, when they these X abnormal X carrying two X chromosomes fertilize हो जाते हैं by sperm carrying Y chromosome, this condition is produced, ठीक है, this syndrome is produced, तो ये कंडीशन प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है। तो this is klinefelter syndrome, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्रोमोसोमल डिप्लॉइड कंडीशन में कैरियोटाइप 47 क्रोमोसोम्स हो जाएंगे, ठीक है, two N is equal to forty seven, ठीक है। क्रोमोसोमल फार्मूला की बात किया जाए तो 44 ऑटोसोम्स प्लस एक्स एक्स वाई होता क्यों है, when an abnormal X with X X chromosome, ठीक है, अच्छा फर्टिलाइज हो जाएगा with a sperm carrying Y chromosome, तो एक जाइगोट बनता है जिसमें तीन सेक्स क्रोमोसोम होंगे। तीन सेक्स कौन कौन से, एक two X chromosomes and one Y chromosome, ठीक है। तो ऐसा बन जाता है, एक जाइगोट बन जाता है, zygote is formed having three sex chromosomes, ठीक है। अच्छा, जैसे हमने देखा इन केस आप जो हमने लास्ट लेक्चर में टर्नर सिंड्रोम की बात की थी, वहाँ पे क्या था, वहाँ पे 44 प्लस एक्स ज़ीरो, वहाँ पे एक एक्स क्रोमोसोम एब्सेंट था, यहाँ पे एक एक्स क्रोमोसोम ज़्यादा है, ठीक है। तो ये ख्याल रखना। और अब देखो klinefelter's syndrome जो होगा ना, they are phenotypically they are males, they are phenotypically फिनोटाइपिकली मतलब आउटर अपीयरेंस से वो क्या लगेंगे, मेल्स लगते हैं, ठीक है, वो मेल्स होते हैं। While in case of Turner syndrome they were phenotypically females थे, ठीक है। यहाँ पे क्या है, klinefelter's syndrome में दे आर फिनोटाइपिकली मेल्स, ये मेल्स होते हैं, ठीक है। अब मगर इनमें क्या होता है, due to the presence of an extra X chromosome they show certain they show certain secondary sexual female characters उनमें डेवलप हो जाता है। Remember this, it's very important, they show certain female secondary sexual characteristics. क्या दिखाते हैं, फीमेल सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स दिखाते हैं, ठीक है, due to the presence of an extra X secondary sexual characteristics दिखाते हैं, ठीक है। Why? Due to the presence of an extra X chromosome, ठीक है। And naturally they are sterile, वो sterile just like in case of our Turner syndrome sterile female, here it is sterile male, ठीक है। वहाँ पे फिनोटाइपिक फीमेल, यहाँ पे फिनोटाइपिक क्या है, in case of Klinefelter syndrome it is phenotypically male, ठीक है, but they are sterile, they can not reproduce, ठीक है। अच्छा, इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स की जहाँ तक बात की जाए तो इनमें क्या होता है, सबसे पहला इनमें टेस्टिस जो है ना वो छोटा होता है, ठीक है, और अंडर अंडर डेवलप्ड होते हैं, ठीक है। क्या होता है, टेस्टिस अंडर डेवलप्ड होते हैं और प्रोस्टेट ग्लैंड जो है ना दिस भी अंडर डेवलप्ड होता है, ठीक है। Naturally prostate gland, sorry, the prostate gland is also under, oh sorry, the prostate gland is also under developed, ठीक है। प्रोस्टेट ग्लैंड क्या होता है, अंडर डेवलप्ड होता है, ठीक है। सेकंड इसमें क्या होता है इंपॉर्टेंट, ब्रेस्ट जो है ना मेल्स में ब्रेस्ट इनलार्ज्ड ब्रेस्ट होता है in case of male, there is there small breast development होता है मेल्स में, ठीक है। तो the condition is known as gynaecomastia, ठीक है। इस कंडीशन को बोलते हैं gynaecomastia, gynaecomastia, this condition is known as gynaecomastia. And इसमें क्या हो जाता है, मेल्स के अंदर छोटा ब्रेस्ट, पूरा फीमेल्स की तरह तो नहीं मगर इनलार्जमेंट ऑफ मेल ब्रेस्ट्स हो जाते हैं, इनमें मेल ब्रेस्ट्स दिखाते हैं, थोड़ा ब्रेस्ट डेवलपमेंट हो जाता है, ठीक है। अच्छा, वॉइस क्या हो जाता है, वॉइस लो पिचड या हम कह सकते हैं फीमेल पिचड वॉइस होता है, ठीक है। वॉइस क्या हो जाता है, फीमेल पिचड हो जाता है, मतलब फीमेल के जैसा वॉइस होता है, ठीक है। अच्छा, आ, उसके बाद क्या हो जाता है, लिम्स थोड़े से क्या हो जाते हैं, लॉन्ग हो जाते हैं, ठीक है। लिम्स क्या हो जाते हैं, लंबा हो जाता है, ठीक है। लिम्स क्या हो जाते हैं, लेग्स जो है ना, ठीक है, या arms which are collectively known as limbs, ठीक है, इनमें क्या हो जाता है, ये थोड़ा लंबा हो जाते हैं, इनलार्ज हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद उसके बाद क्या होगा, <clears throat> अंडर डेवलप्ड फेशियल हेयर्स, इनका जो हेयर ग्रोथ है ना, ठीक है, हेयर ग्रोथ कम होता है, ठीक है। इनका फेशियल हेयर या तो अंडर डेवलप्ड होगा या एबसेंट होगा, ठीक है। इनमें फेशियल हेयर मतलब इनमें दाढ़ी नहीं होगा, इनमें मोस्टेच नहीं होगा, these are under developed facial hairs होंगे, ठीक है, बॉडी पे, ठीक है। हेयर डेवलपमेंट क्या हो जाता है, कम, बिल्कुल ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल, ठीक है, या ज़ीरो, ठीक है, या होता ही नहीं है। चिल्ड्रंस जो होंगे, बच्चे जब होते हैं वो मेंटली रिटार्डेड तो नहीं होते हैं, बट लर्निंग प्रोसेस उनका स्लो होता है, ठीक है। जो इन जो चिल्ड्रंस जब ये छोटे होते हैं तो ठीक है, उनमें they are not mentally retarded but their learning process is very slow, ठीक है। This is important, याद रखना, they are not mentally retarded, this very important, ठीक है। इनमें क्या होता है, मेंटल रिटार्डेशन बिल्कुल नहीं होता है, they are well good, ठीक है। अच्छा, वो मेंटली एबल होते हैं but they are their learning process is very slow, their learning process is too much slow, ठीक है, but they are not mentally retarded. This is important to note. Maybe question आ जाए कंफ्यूजन के लिए कि मेंटली रिटार्डेड होते हैं, no they are not. Children जो है वो स्लो टू लर्निंग होता है, they they take things slowly, ठीक है, वो क्या कर पाते हैं, they are able to grab things slowly, ठीक है। Learning process is slow but they are mentally well, ठीक है, मेंटली ठीक होते हैं, they are mentally well, we can't say very efficient but they are mentally efficient, ठीक है। अच्छा, हाँ, और क्या होता है अब इनमें देखो, ये तो जनरल इनका कैरेक्टरिस्टिक्स हो गए, मे बी आपको इसमें क्वेश्चंस आ जाए, ज़्यादातर कहाँ से आ जा सक हो, हो सकता है आपको मेंटली जो रिटार्डेड नहीं होता है इस पे क्वेश्चंस आ जाए, ठीक है। Gynaecomastia, this term remember it, ठीक है। Enlarged breasts in case of males, ठीक है। अब देखो यहाँ तक, अब कुछ ऐसे केसेस होते हैं जिनमें कॉम्प्लेक्स कैरियोटाइप, जिन्हें हम एक्सट्रीम klinefelter's syndrome बोलते हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा याद रखना, एक्सट्रीम क्लाइनफेल्टर्स, klinefelter's syndrome बोलते हैं, ठीक है। klinefelter's syndrome होता है, we call it extreme Klinefelter syndrome. इनमें क्या होता है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स कैरियोटाइप सेम ही होता है जैसे इनमें अगर सफरिंग होगा एक्स एक्स, यूजुअली क्या था हमारा वहाँ पे टू एक एक्स क्रोमोसोम ज़्यादा थे, जो एक्सट्रीम klinefelter's syndrome होना उसमें ये वाला कैरियोटाइपी या हम बोलते हैं क्रोमोसोम कंडीशन हो सकता है, ठीक है, जिसमें हमारा क्या है, you can see it an extra X and an extra Y chromosome, ठीक है, या एक्स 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 वाई भी होता है, ठीक है। These are certain other cases, ठीक है, आ, कम ही होते हैं मगर less cases it has been observed और it has been seen, ठीक है, ऐसे भी केसेस देखे गए हैं। Triple X Y, here you have two X chromosomes extra, ठीक है। The another case is, oh sorry, there ये भी केस हो सकता है, ठीक है। We have two X chromosome and one X chromosome extra, there is another case, ठीक है, बट ये उतने सिग्निफिकेंट या इतने एक्सट्रीम नहीं हो सकते, कभी कभी होता है। We have three X chromosome, these are all collectively these conditions are known as, these complex karyotypic conditions are known as extreme Klinefelter syndrome, ठीक है। आई होप आपको klinefelter's syndrome <clears throat> समझ में आ गया होगा। विद दिस हमारा क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स खत्म होते हैं। आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा। If still you have any questions और डाउट्स प्लीज़ आस्क मी, मेरा व्हाट्सअप नंबर में कर देना, ठीक है, या ग्रुप में कर देना। Okay, thank you.